So, बहुत सारे लोगों कोश्चन आ रहा था कि कौन सा वेप्रोटीन बेस्ट रहेगा for long term use और जिससे हमारे health के उपर भी किसी तरह का कोई adverse effect नहीं आए As, जो लोग नया नया gym join करते हैं healthy and fit रहने के लिए या फिर जिने body building में अपना career बनाना है तो उनके लिए कौन सा वेप्रोटीन बेस्ट रहेगा जो उनके budget में भी fit हो और उनके long term लें तो उसका कोई भी side effects नहीं हो And मैं आपके साथ share हूँगा मेरा personal experience इन 4 वेप्रोटीन के साथ Asmane 4 वेप्रोटीन को ट्राई किया है और मेरा personal favorite वेप्रोटीन कौन सा है ये भी हम जानेंगे Hey this month हमारे चैनल पे हो रहा है 10 packs of BCAA का giveaway जो मिलेंगे हैं हमारे 10 lucky subscribers को इन में से 4 lucky winners के name already announced हो चुके हैं अगर आपको भी करना participate तो इस वीडियो में subscribe कर लो और comment करिए And two amino acids present in BCAA So in this video मैं आपके लिए लेकर आए हूँ Top 4 वेप्रोटीन ब्रेंड का comparison जिसे देखने के बाद अब बड़ी आसानी से decide कर सकेंगे कौन सा वेप्रोटीन आपको लेना है as per your physical needs and financial limitations So today we will be comparing Muscle Blaze, On, G&C and Nutrilla Potentially वेप्रोटीन powder Here हमारा focus होगा इन चारो वेप्रोटीन के main features के उपर जैसे इनको prepare करने में blend कौन सा यूज किया गया है इनकी scoop की size की इतनी है Per scoop serving कीतनी मिलेगी Per scoop में हमें protein का कितना percentage मिल जाएगा BCCA कितना है और LRG9 bio fermented vitamins ये सारी चीज़े है कि नहीं है सब कुछ देखेंगे full detail से और सबसे important Per serving हमें कितना cost पड़ेगा उसका calculation हम लोग करेंगे In detail In case आप अगर इन चारो में से किसी भी वेप्रोटीन को खरीदना चाते हैं तो मैंने आपकी सुविदय के लिए इन चारो को ही खरीदने का link के description में दे दिया है आप वहाँ से इन में से किसी को भी बड़े आराम से online खरीद सकते हैं अगर आप एक first time viewer हैं तो subscribe कर लो 3Nator Fitness चैनल को क्योंकि मैं प्रोट करता हूँ health and fitness related real and quality information और बन जाए हमारी healthy family के healthy member पहले serving के बाद कर लेते हैं GNC के अंदर हमें मिलेंगे 55 servings ON के अंदर 54 Muscle Blaze के अंदर 54 और Patanjali Nutrela के अंदर हमें मिलेंगी 66 servings second आया जाता है हमारा scoop का size GNC के अंदर हमे 35 gram का scoop मिलेगा वहीं हमें ON के अंदर 31 gram Muscle Blaze के अंदर 33 और Patanjali के अंदर 30 gram का scoop size मिलेगा protein per scoop लोगों कितना मिल जाएगा in percentage हमें GNC के अंदर 67% मिल रहा है वहीं हमें ON के अंदर 71% मिल रहा है Muscle Blaze के अंदर थो हमें 76% मिल रहा है और बाबाजी ने कमाल कर दिया 80% now BCCF कितना मिल रहा है हमें GNC के अंदर BCCC मिल जाएगा 5.5 gram ON के अंदर मिलेगा 5.2 gram Muscle Blaze के अंदर मिल जाएगा 5.5 gram और बाबाजी के पास मिल रहा है 5.6 gram now Gluten GNC के अंदर present ON के अंदर भी present Muscle Blaze में present and Nutan Potentially में भी present है अब देखते हैं as urgent and किसमें present है और किसमें absent है so GNC के अंदर yes ON के अंदर no और Muscle Blaze के अंदर yes Patanjali में भी yes जहां बाकी सारी ब्रेंट्स हमें L-Arginine प्रोइड करा रही है वहीं पर ON का जो वे प्रोटीन है उसके अंदर हमें L-Argin देखने नहीं मिल रहा है so this is one of the drawbacks of ON's वे प्रोटीन next on the list है L-Cartinine जो हमें बाकी ब्रेंट्स के अंदर नहीं मिल रहा जैसे कि GNC, ON and Muscle Blaze के अंदर L-Arginine नहीं है वहीं Patanjali Nutella के अंदर हमें L-Arginine देखने मिल जाएगा so यहां पर यह बावाजीन ने कमाल कर दिया next on the list है bio fermented vitamins यह बहुत ज़रूरी हो जाते हैं अगर आप वे प्रोटीन खा रहे हो और वह बेना डाइजेस्ट हुए सीरा बाहर निकल जा रहा है तो किस काम का उसको डाइजेस्ट करने में help करने के लिए हमें चाहिए bio fermented vitamins लाइक धही में जो मिलते हैं so बाकी companies यह भी हमें प्रोइड नहीं कर रही है ऐसे हमें loads of protein को process करना पड़ेगा which is very hard for our digesting system to process तो अब जान लेते हैं किस company के अंदर है किस में नहीं है GNC के अंदर not available on के अंदर not available muscle blaze में भी नहीं है जस्ट न्यूट्रिया पादेंजली यह प्रोइड करा रहा है so yes next on the list है एक special item जो है herbal extracts याने जड़ी बूटिया तो अंदाज़ा लगे गया और किस के अंदर present होगा बाकी companies like GNC, ON and Muscle Blaze हमें किसी भी तरह का herbal नहीं देते वहीं पादेंजली herbal के अंदर एक नंबर है और वह हमें यहां पर herbal extracts प्रोवाइड करा रहा है जो कि है हर जोड हर जोड जो बूटी है वह हमारी हड़ीयों और muscles की strength increase करती है so here वापिस बाबाजी जीत गए अब देखते हैं इन में से कौन सा GMO free है so GNC नहीं है on भी नहीं है muscle blaze भी नहीं है जबकि न्यूटेला का yes है अब देखते हैं gluten free कौन कौन सा है so GNC gluten free है yes on भी gluten free है muscle blaze भी gluten free है और potential nutrella भी gluten free है so last but not least bend substances free यानि कुछ ऐसी चीजे जो हमारी health को खराब कर सकती है हमें कुछ तरह का नुकसान पहुचा सकती है वो सब free है की नहीं जान देते हैं GNC free है yes on भी free है muscle blaze भी free है और नुटेला पातांजली भी free है so जिस पर का आप सब इतनी बेस अबरी से नितजार कर रहे थे हमारे अब तक के सबसे important metrics याने cost per scoop एक scoop whey protein में आपको कितने रुपे खर्च करने पड़ेंगे उसके calculation की cost per scoop निकालने के लिए मैंने इन चारो ही whey protein companies के 1kg pack का price लिया है जिससे हमारी calculation बहुत जादा easy हो जाती है cost per scoop निकालने का formula मैंने use किया है price in kg divided by 1000 into gram per scoop now for cost per scoop के calculation के लिए मैंने इन चारो ही company के current per kg price को लिया है जो future में change भी हो सकते है now GNC का per kg price है 2267 और इसके one scoop के अंदरा हमे quantity मिलती है 35 gram therefore इसका cost per scoop हो जा रहा है rupees 80 only on whey protein के अब per kg price चल रहा है अभी 2899 rupees only और इसके एक scoop में हमें quantity मिलती है 31 grams की therefore इसका cost per scoop हो गया rupees 90 which is the highest of all अब next है muscle blaze का इसके per kg pack की price हो है currently 1799 rupees और इसके one scoop की serving है 33 grams की therefore हमारा cost per scoop आ जाता है rupees 60 only अब आ जाता है हमारा Indian brand Potentially Nutella इसके per kg pack का price चल रहा है currently which is subject to change in future 1795 rupees only और इसके एक scoop में हमें मिल जाता है 30 grams therefore इसका cost per scoop हो गया 53 rupees only which is the least so अब तक हमने बात कर ली कि कौन से way protein के अंदर क्या क्या चीजे मिलेगी और क्या क्या चीजे नहीं मिलेंगी और एक scoop के उपर हमें कितने रुपे खर्च करने पड़ते हैं अब आते हैं अपने conclusion के उपर तो अब बात कर लेते हैं अपने budget analysis की so अगर आपका budget low to medium चलता रहता है so इस case के अंदर मैं आपको says करूँगा अब GNC के way protein के साथ जाएं as इसके अंदर आपको 55 scoops मिल जाते हैं जहां cost per scoop आपको only rupees 80 देना पड़ता है और इसके अंदर आपको जितने भी essential चीजे चाहिए अपने body को grow करने के लिए वो सारी चीज आपको मिलेगी अब बात करते हैं अगर आपका budget medium to high में चलता है तब आप on and muscle blades के way protein के साथ जा सकते हैं as यह दोनों ही आपको 54 scoops बोलते हैं और muscle blades के अंदर आपको 60 rupees per scoop लगाना पड़ता है और वहीं आपको on के अंदर 90 rupees per scoop देना पड़ता है which is appropriate for high class body building अब मेरा personal favorite है on का whey protein as मैं personally इसे use करता हूं तो मैं आपको बता सकता हूं इसमें जो 54 scoops लिखा गया है आप इसे अराम से 65 scoops तक टान सकते हो और इसका 90 rupees को ज्यादा खराब बात नहीं है as अगर आप body building करी रहे हो अपने आपको healthy रखना चाते हो तो यह बहुत छोटी सी cost है अब आ जाते हैं low budget के अंदर अगर आपका budget काफी कम है और आप एक student हो या फिर बहुत simple तरी किसे वेब प्रोटीन लेना ही चाते हो तो अपने Indian brand पातेंजली न्यूटिला के सदब जा सकते हैं मैंने personally इसे भी उस किया है इसके अंदर आपको 66 बोलते हैं बट आप इसको आराम से 75 तक टान सकते हो आप महां से इन्हें आराम से खरीच सकते हैं तो यह थी आज के हमारी वीडियो अगर आपको और भी किसी products का comparison वीडियो चाहिए तो जरूर से comment करिएगा आपके skin groupal BCW की वीडियो चल रही होगी आप वो देख लो क्योंकि उसमें चल रहे हमारा giveaway और अगर आपका कोई भी question है health and fitness related तो comment करना मत बूलना I will try my best to help you out जय हिंद वंदे मातरम